2024 में धन्बाद लोगसभा का कौन होगा परतियासी से जानने के लिए पूरा धन्बाद लोगसभा व्याकुल है चलिए हम आपको बताने जा रहा हैं वो तीन बड़े नाम जो धन्बाद लोगसभा से अगले परतियासी के रूप में हो सकते हैं पहला नाम बुकारो के बिदाद बिरिंची डराहिं के सामने आ रहा है तो वही दूसरा नाम के संसद सुनील सिंख का रहा है वही एक और नाम आ रहा है उस नाम की चर्चा लगबक कई सालों से धन्बाद लोगसभा में चल रही है वो नाम है सर्जूराई का अरे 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 आरे आप तो विजवास ही कर गए कि धन्बाद के ये तीनों परतियासी हैं साहाब ये बाते मैं नहीं का रहा है कि आने वाले धनबाद लोगसभा से ये तीन खिलाडी हो सकते हैं धनबाद लोगसभा के परत्यासी ये बाते बेरबो के विधायक अनुभ सिंग कर रहे हैं टिकेट कटने का समय आ चुका है इनके जगा दूसरे उमिद्वार को सर्जू राई जी को और सुनील सिंग जी को खोजा जा रहा है तो बादवा की उमिद्वार है विरेंची ना राएं जी या फिर चिहा थनपाद लोगसभा के आगामी चुनाव को लेकर अगर पिपक का को विदायक इतनी बड़ी जानकारी खुले आम दे रहा है तो सचमुच यह एक गंबीर मुद्दा है और गंबीर बात है मुझे लगता है यह दिवालिया पन इनका हो चुका है इनका टिकेट कटने का समय आ चुका है इनका टिकेट कटने का समय आ चुका है अखिर बेरमो के विधायक कुमार जैमंगल सिंग ने इस तरह की बाते क्यों कि ये बड़ा प्रस्र है तो हम आपको बताएं कि कर बोकारो के स्केम 2 में दिशा की बैठक बुलाई गई थी जहां पर ये विधायक दिशा से दिशा भिहीन हो गए मैं भी राहिंदर बाभु का बीटक मुझे राजवनीति और मुझे दिशा ना सिखाएं कि किस दिशा में मुझे काम करना है मैं जब पैदा लिया था तब मुझे मेरे पिता सिखा के गाते कि मुझे कैसे काम पर अब उनके बाबुजी को भी हमी बनाये थे हैं यहां बेसमी धाय को हमी पंद्यमेंट्री एफेस्ट में निस्ट तो वह अब तजुरुआ हमको सिखा रहे हैं दिशा की बैठक में जब विधायक जैमंगल सिंग को एक मुद्य पर बोलने नहीं दिया गया तो जैमंगल सिंग और ठनबाद के सांचत जो इस बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे उनके बारे में कई कंभीर सवाल खड़े कर दिये अध्यक्षता करना अब मुझे तो सिहाना नहीं पड़ेगा इतने सीनियर सांचत हैं अगर उनको अध्यक्षता करने का तरीका ही नहीं मालूम है वो एक जनप्रतिनिदी को बोल रहे हैं कि खतम करिया हमको पाच बिश जाना है तो आपने समय क्यों दिया आखिर जनप्रतिनिदी जनता की सवाल से दिशा की बैठक में आता है और जब जनता के द्वारा पूछे जाने वाले सवाल जो जनप्रतिनिदी उसे पूछे जाते हैं वो अधिकारियों से नहीं पूछेंगे तो और किससे पूछेंगे और यह तो हमेशा से इनकर रहा है कि जो अधिकारी को विधायक के द्वारा प्रशन पूछ जाना है वो अधिकारी को यह बचाने का काम करते हैं यह लगता है लोकसभा अध्यक्ष यह विधान सबा अध्यक्ष जो बोलने प्रोसीडिंग में नहीं आएगा प्यक्ति एक बड़े होने के नाते मैं इनको चाचा चाचा बोल के संभूदन कर रहा है मेरे विदान सभा का मैटर है आप उस लोग सभा के सांसद भी नहीं है सांसद चंद्रफगाज चोधरी जी है हम तो अपना सवाल पूछेंगे नहीं आप कौन होते हैं यह बोलने वाले कि आप बंद करिये अपना सवाल प्रोसीडिंग में नहीं आएगा थोड़ा इनको बूलिए तो स्वास पैसे सुधरेगा जो आप आये थे जन्मीन बात उता है पहले ऐसे सांसदो को चुणना बंद करें तब जाके जन्ता का सुधरेगा पहले इनका स्वास ठीक करें लोग तब जाके जन्ता का सुधरेगा पहले इनका स्वास ठीक करें लोग तब जाके जन्ता अध्याक्स यह होंगे, समिधान के तहद यह अध्याक्स होंगे, यह इस बार चुनाव होंगे, इनको टिकेट नहीं मिल रहा है, आखरी दो तीन दिशा की बैठक यह करेंगे, आखरी बैठक होगा, इनका इसलिए बुखला गया है, और कुछ नहीं, चार साल काम किये नहीं, अब बीजेपी पार्टी को दिखा रहे हैं कि नहीं, हम काम कर रहे हैं, क्योंकि टिकेट मिल का टाइम आ गया, अब टिकेट मिलने वाला है, किसको मिलेगा टिकेट, तो अब अध्याक्स के नाते, तो यह सर्वापरी है, तो जारे जो बादवा की उमीदवार हैं, इस अब बच्चा है, टिकेट के फेरा वे कुल है, कि आप काट रहा है और बना रहा है पांडेजी, पांडेजी नहीं, है यह आज तो वार हार घरकंड का, आज कोई पैदा नहीं, आज के दिन है, कोई राजनती किसी पाटी में, कि इतनी बार लागातार गीता हो, अब उस को जा ठिकट ठिकट से बख्लवाइब पोल रहा है कि सुनिल सिंग, सर्जू राय और बिरंची नारां के चलते हो डिस्टर्भ हो गए इस्टर्भ हो गए हम आह के लिए डिस्टर्भ हो गए आपको बता दिया न कि आज इतिहास धनबाद का तो है इतिया यह पूरे राज का कोई पार्टी में कोई नेता इतले दिनों तक लगातार नहीं जिए तो क्या सामसीख तो बोल रहे हैं कि आपको आज दक्स तक अरने का जो है इतने दिन तजुर्भा नहीं आए तजुर्भा ही नहीं है अब बाव जी को भी हम ही बनाई तो यहां बेस्ट नहीं है हम ही पर्लेमेंट्री अधेस नहीं है कहा कहा तजुर्भा हमको सिखा रहे हैं अब यह 28 वरस से हम MLM की मिनिस्टर है यहां बेस्ट विधायक का पुरुष्टार धर्टन का मिला है अब यहां बेस्ट है दोहजार साथ हमको सम्मानित किया गया सबसे उत्कृष्ट विधायक का तो परदेश सद्धाक्स भाजपा कर रहे है अब उनके कोई आजबिती को देशों तो हमारा बहुत प्यारा बच्चा है हमारा बहुत प्यारा बच्चा है एक नहीं है पच्चा सवाल निता है अब अधिकारी जाके मीन लेते हैं अब उस पर वो रोक रहे थो एक बार बरदास्त किया दूसरी बात कहा कि अहां यहां इबरमों की समस्या आपको भर्मान भूबले कुछा प्याप है अरे समस्या फेर वहां से दूसरी बार कहा है कि आप चले जाईए मैंने कहा कि इस पर इस प्रोप्षटी को देए जब अध़क्ता जो कर रहा है उसाजने नहीं करेगा तो मिटिंग क्या होगा अरे कहां बिधायक कि कितनी बात को मैंने कहां इसी मुद्धा पर बात करने के लिए हमारे साथ राम नरायन सर्मा है सर्मा जी सबसे पहले पता है कि बिधायक अनूप सिंग ने इस तरह की बाते क्यों कही और उनका इसारा क्या था हिवानसु जी दिशा की बैटक में बिधायक अनूप सिंग अपने छेत्र के स्वास्त विभाग से जुड़ी हुई सवाल को वहां रख रहे थे जिसके बाद सांगसद महोदय ने उन्हें कई बार टोका और इस टोका टोकी के बीच में जो बिधायके बेर्मों के हुए आपे से बाहर हो गए कि आपको प्रोसीडिंग नहीं आता है हम सवाल पूछ रहे हैं और इस सवाल को अटाने का प्रोसीडिंग से निकालने का आपको राइट नहीं है और जिसके बाद दोनों में टोका टोकी सुरू होती है और इसी टोका टोकी के बीच दोनों एक दूसरे पर आरोप परत्यारोप का आरोप लगाना सुरू कर देते ह और जिसके बाद विदायक जी लगातार कहते हैं कि इन से मुझे राजनिती नहीं सिखनी है मैं राज़ंद्र बाभू का बेटा हूँ और जिस maison मेरा जनम हुआ था उसी दिन राज़ंद्र बाभू ने मुझे राजनिती शिहा दी ती और इसलिए जो धनबाद के सांगसद है इनका आप दिवालियापन साप साप नजर आ रहा है मुता कोई भी हो दिशा की बैठक में भले दिशा पिहीन हो गया हो ये विदायक गन या सांगसद गन लेकिन जो इसारों ही इसारों में अनुप सिंग ने एक बात कहा दी जो दभी जुवान में चल रही थी इस बात में क्या आपको कोई ताकत लगता है बिल्कुल जब ये बात एक विपक्षी पार्टी का पिदायक सरयाम लोगों के बीच और जिस छेतर के सांगसद अध्यक्षता कर रहे हैं उनके बीच बोलते हैं कि इनका टिकट कटने जा रहा है क्योंकि इनकी पार्टी के तीन बड़े नाम धनबाद लोगसवा छेतर के प्रत्यासियों के सुची में हो सकते हैं जिसमें बोकारो के बिदायक जी का नाम है आपके चत्रा के सांगसद सुनील सिंग का नाम है और अभी भारतिय जनता पार्टी में जरूर सर्यूर आई जी नहीं है उनका नाम सामने आ रहा है तो आपने आप में एक बड़ी बात है कि दनबाद लोगसवा की सीट पर सिर्थ भारतिय जनता पार्टी को नजर नहीं है विपक्ष को भी नजर है 28 साल का राजनिति केरेर में हमें कई बार number one विधाय कराने का एवारड विला है और हमें किसी से राजनिति सीक जरूरत नहीं लेकिन आप राजनिति सीक्षा ना सीक्षांसाद मौदै आपके प्यारे बच्चे ने वो बातें बता दी जो भारतिये जंता पार्टी के कई नेता जानना चाहते थे अब हिसारों हिसारों में जैमंगल सिंग ने जिन नामों पे जिक्र किया है और धनवाद लोकसभा का परतियासी बताया है अगर उन नामों में एक नाम विश्ट होता है और उस पे मुहर लगती है तो ये बच्चा अब जवान हो गया है राजनिती में